आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मूंगफली के हलवे की रेसिपी। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, मूंगफली के हलवे की रेसिपी। आपने मूंग दाल का हलवा, सूजी का हलवा, बहुत तरीके के हलवे बनाए होंगे। एक बार मेरे कहने से मूंगफली का हलवा ज़रूर ट्राई करें। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं सरोज, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मूंगफली को भूनेंगे। तो यहाँ मैंने गैस पर कढ़ाई रखा है, इसमें मैंने एक कप मूंगफली लिया है। इसे हम लो फ्लेम पे भूनेंगे। अब बीच बीच में फ्लेम को लो टू मीडियम कर सकते हैं। ये देखिए मूंगफली का जो कलर है थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है। इसे हम अच्छे से भूनेंगे जब तक मूंगफली अच्छे से भून नहीं जाती। इसे भी हम चेक कर लेंगे। ये देखिए इस पर जो छिलके हैं बहुत ही अच्छे से निकल जा रहे हैं, मतलब मूंगफली जो है भून कर तैयार है। गैस को बंद करेंगे। अब इसे हम एक बड़े बर्तन में रख देंगे ठंडा होने के लिए, ताकि मूंगफली जल्दी ठंडा हो जाए। ये देखिए हमारी मूंगफली जो है ठंडा हो चुकी है। अब इसे हम अच्छे से इस पर जो छिलके हैं उतार लेंगे। बहुत ही आसानी से मूंगफली के जो छिलके हैं निकल जाएंगे ठंडे होने के बाद, हाथों से मसलने के बाद। ऐसे हम सारे मूंगफली के छिलके को निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने मूंगफली के सारे छिलके को अच्छे से निकाल लिया है। अब मूंगफली को हम छान लेंगे। यहाँ मैंने पूरी छानने वाली छन्नी ली है। इसे साफ़ करेंगे, बहुत ही आसानी से छिलके नीचे निकल जाएंगे। इसी तरह हम सारे मूंगफली को छान कर एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए मूंगफली कितने अच्छे से साफ़ हो चुके हैं, सारे छिलके जो है निकल चुके हैं। इसी तरह हम सारे मूंगफली को छान लेंगे। ये देखिए मैंने सारे मूंगफली को छान लिया है। यहाँ पर यहाँ पर मूंगफली तैयार हो चुकी है। अब इसे हम क्या करेंगे, दरदरा इसको हम ग्राइंड करेंगे। ज़्यादा हमें बारीक नहीं पीसना, हम इसे सूजी की तरह थोड़ा दरदरा ग्राइंड करेंगे। ये देखिए मैं दिखा देती हूँ आपको, मैंने इसे दरदरा ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल भी ज़्यादा बारीक नहीं हुआ है, सूजी की तरह थोड़ा सा दरदरा है। इसी तरह का हमें चाहिए। ये मैंने पीस लिया है, तब इसे साइड में रखेंगे। यहाँ पर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिया है, सिर्फ काजू और बादाम। आप चाहें तो अपनी पसंद की इसमें कुछ ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं, जैसे कि किशमिश वगैरह। तो चलिए गैस की तरफ, यहाँ मैंने गैस पर कढ़ाई रखा है, उसमें मैंने चार पाँच चम्मच घी डाल दिया है। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे, साथ ही में डाल देंगे अपना हम ड्राई फ्रूट। अब इसे हम थोड़ा सा घी के साथ भून लेंगे। ये देखिए मैंने ड्राई फ्रूट को भून लिया है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। यहाँ मैंने सारे ड्राई फ्रूट को निकाल लिया है। उसी घी में हम डालेंगे अपना मूंगफली जो मैंने ग्राइंड करके रखा था। अब इसे हम लो फ्लेम पे भूनेंगे। मूंगफली को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि हमने पहले ही मूंगफली को भून लिया है। बहुत ही कम समय में मूंगफली हमारी भून कर तैयार हो जाएगी।
ये देखिए मूंगफली जो है बहुत ही अच्छे से भून चुकी है, कढ़ाई में बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है, मतलब हमारी मूंगफली जो है तैयार हो चुका है, बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसमें दूध डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, एक बार नहीं। ये मैंने दूध डाल दिया है, अब इसे मिला लेंगे। दूध डालते ही दूध बहुत जल्दी सूखने लगेगा, मूंगफली सूखने लगेगी। हम थोड़ा थोड़ा कर कर दूध डालेंगे, फ्लेम को थोड़ा लो टू मीडियम करेंगे। यह मैंने फिर से थोड़ा दूध डाला, फिर से मिला लेंगे। इसे लगातार चलाते हुए हम मिलाएंगे ताकि हमारी मूंगफली में जो है इसमें गांठें ना पड़े, लम्स ना पड़े। यहाँ मैंने टोटली 500 ग्राम दूध डाल दिया है। मैंने 250 ग्राम मूंगफली लिया था और 500 ग्राम मैंने दूध लिया है। अब इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि मूंगफली जो है अच्छे से दूध को सोख ना ले। इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि तले में चिपके ना हमारा हलवा। ये भी डाल देंगे हम थोड़ा सा येलो फूड कलर, बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालें, नहीं है तो स्किप कर दें। थोड़ा सा इलायची पाउडर, इसे मिला लेंगे। अभी हमारा जो मूंगफली है पूरा दूध नहीं सुखाए तो और पकाएंगे हम लगातार चलाते हुए। कलर डालने से क्या होता है कि जो हलवे का कलर है थोड़ा अच्छा आ जाता है। ये देखिए सारा जो दूध है मूंगफली सूख चुका है। अब इसे ये कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है, मतलब हमारा हलवा जो है तैयार हो ही चुका है। देखिए बिल्कुल भी अब चिपक नहीं रहा है। तो हम क्या करेंगे कि यहीं पे डाल देंगे अपना चीनी। आप अपने मीठे के हिसाब से ले लीजिए, मैंने आधा कप लिया है। आपको जितना मीठा पसंद है आप डाल लीजिए। ये भी डालेंगे हम अपना ड्राई फ्रूट जो मैंने फ्राई करके रखा था। थोड़ा सा मैं बचा लूँगी, आगे डालूँगी गार्निश करने के लिए। चीनी और ड्राई फ्रूट अच्छे से अपने हलवे के साथ हम मिला लेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती और अच्छे से पक नहीं जाती। चीनी डालेंगे तब ये जो हमारा हलवा है थोड़ा सा पानी छोड़ेगा, तो इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये पानी सूख नहीं जाता। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। यहीं पर डालेंगे एक चम्मच घी, लास्ट में डालेंगे हम। एक बार हम फिर से मिला लेंगे। हमारे यहाँ पर हलवा जो है तैयार हो चुका है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से पक चुका है, कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। हमारे यहाँ पर हलवा तैयार हो चुका है। गैस को बंद करेंगे, सर्व करिए इसे गर्मा गर्म। अगर आप इसे शाम तक भी खाएंगे तो हलवा ऐसे ही रहेगा, बिल्कुल भी बिल्कुल भी सूखा सूखा नहीं लगेगा, शाम तक भी एकदम रसीला ही रहेगा। तो तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी रसीला मूंगफली का हलवा। तो आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। इसे थोड़ा सा हम ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेंगे। तो यहाँ मैंने काजू डाल दिया है।
थोड़े से मैं पिस्ता डाल दूँगी। ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हलवा खाने में कितना टेस्टी होगा। आप सब इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो Like करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी के बटन दबाते जाएँ ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अगर आपको ऐसी कोई भी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।